सभी का कुछ ना कुछ मनपसंद भोजन होता है। तो आज मैं अपने मिस्टर के मन का खाना यानी कि उनके लिए आज ये थाली लगाकर आपको दिखाऊंगी और ये उनको बहुत ज़्यादा पसंद है। I hope आपको भी ये वीडियो अच्छी लगे। तो देखते हैं मैंने इसे कैसे बनाया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ मसाले ले लिए हैं। तो यहाँ पर जीरा, मेथी, राई और सौंफ, थोड़ा सा धनिया ले लिया है। इन सभी मसालों को मैं यहाँ पर एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालकर इन सभी को हल्का सा तीस सेकंड के लिए भून लूँगी और इसमें मैं एक कप के अराउंड बेसन डाल दूँगी। इन सभी को धीमी आंच पर हमें भूनना है और तब तक भूनना है जब तक बेसन से जब तक बेसन से भीनी भीनी खुशबू ना आने लगे, तब तक हमें इसे ऐसे ही लगातार भूनते रहना है। अब यहाँ पर हम इसमें कुछ मसाले भी डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैं यहाँ इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दूँगी और क्योंकि बाकी तो मसाले हमारे ऑलरेडी पड़े हुए हैं, तो यहाँ पर इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हल्दी पाउडर, नमक, हींग और लाल मिर्च पाउडर। तो इन सभी को हम यहाँ पर डाल देंगे। तो नमक मैं बाद में डालूँगी। तो अभी यहाँ पर एक एक करके बाकी मसाले जो भी मैंने आपको बताए हैं वो यहाँ पर इसमें हम डाल देंगे और इसे लगातार धीमी आंच पे तब तक हमें भूनना है जब तक ये अच्छी तरीके से इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पर देख लीजिए कुछ ये इस तरीके से हो गया है और हमारा यहाँ मसाला भी रेडी हो गया है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे क्योंकि ये अभी बहुत गर्म है और इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर दिया है। अब इसे एक साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने कुछ मिर्चें जो कट करके पहले से रखी थी उनमें आलू आलू की स्टफिंग भर के उन्हें भी रेडी कर लिया है और इन मिर्चों को हम थोड़ी देर तेल में इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे, यानी कि अच्छे से तेल में तल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इन बेसन वाली मिर्चें दो तरीके से बनाती हूँ। एक तो क्या है कि जब हम कच्ची होती हैं तभी हम इसमें बेसन की स्टफिंग भर के फिर उसे तवे पे दोनों तरफ से पलट पलट के सेक लेते हैं, ऑयल डाल के हल्का सा। और एक मैं इस तरीके से बनाती हूँ। तो आज मैंने ये वाला तरीका अपनाया है। अब साथ में मैं लंच की थाली में बना रही हूँ ये लोबिया की सब्ज़ी। तो लोबिया की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने एक कटोरी लोबिया रात में भिगो दिया था। ये पूरी तरीके से भीग चुका है। इसे मैंने दो से तीन बार वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने पोटैटो वाली जो मिर्च थी स्टफ्ड वाली, उन्हें भी मैंने यहाँ फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर हम सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कुकर ले लिया है और उसमें थोड़ा सा तेल और जीरा डाल इसमें प्याज का मसाला, यानी कि मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के प्याज को कद्दूकस कर लिया था, साथ में कुछ हरी मिर्च और अदरक, इन सभी का मैंने पेस्ट तैयार कर लिया था।
फिर इसे
इसे भी हम लगातार भून लेंगे। जैसे ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम सारे मसाले मिला देंगे। तो यहाँ पर मैंने मसालों को पानी में पहले से ही भिगो के रखा था, वही बेसिक मसाले जैसे कि हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हींग, इन सभी को मैंने इसमें अच्छे से भिगो लिया था। अब हमने यहाँ पर तब तक इसे पकाना है जब तक हमारे मसाले तेल छोड़ने ना लगे। मसाले हमारे अच्छी तरीके से पक गए हैं। अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर की प्यूरी तैयार करी थी। अब ये इसे भी हम अच्छे से भूनेंगे और इसे लगातार हम इस तरीके से चलाएंगे। हमें तब तक इसे भूनना है जब तक ये भी अच्छे से कुक ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हमारा अब मसाला भी धीरे धीरे तैयार हो गया है। अब हम इसमें जो लोबिया है उसे डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं जो भीगे हुए लोबिया को इसमें डाल दूँगी और इसके अकॉर्डिंग थोड़ा पानी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर lobia ki sabji दो तरीके से बनाती हूँ। एक पहले से हम हल्का सा उबाल लेते हैं, जैसे हम चने उबालते हैं उस तरीके से नमक डाल के, फिर बाद में हम इसे मसाले के साथ कढ़ाई में बनाते हैं। कभी-कभी मैं इसमें आलू भी डालती हूँ, पर आज मैंने आलू स्किप किया है क्योंकि मैं अपने मिस्टर के मन पसंद से का बना रही हूँ तो उन्हें इसमें आलू पसंद नहीं है। जब बच्चों के अकॉर्डिंग बनाती हूँ तो इसमें एक आलू डाल देती हूँ। अब इसे भी हम मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि हर चीज़ को हम जब थोड़ा-थोड़ा भूनते हैं तो उसका टेस्ट एंड टेक्सचर दोनों ही बदल जाते हैं। अब इसे भूनते हुए काफ़ी टाइम हो गया। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल देंगे। तो जितनी ज़रूरत यानी कि मुझे ग्रेवी जितनी रखनी है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर पानी डाल दूँगी। अब इतना पानी काफ़ी है। अब हम इसमें यानी कि अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसमें तीन से चार सीटी आने देंगे। तो इसमें ये काफ़ी अच्छी तरीके से हो जाएगा और हमारा लोबिया बनकर तैयार है। आप किस तरीके से lobia ki sabji बनाते हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब यहाँ पर हमारा मिर्च का मसाला जो है वो ठंडा हो गया है। अब सभी में हम ये फिल कर लेंगे। तो देखिए मैंने कुछ इस तरीके से फिल की हैं। मैंने इसमें जो मिर्च के अंदर जो दाने होते हैं, यानी कि बीज होते हैं, मैंने उन्हें नहीं निकाला है। मैंने डायरेक्ट ही इस तरीके से इन्हें बनाया है और ये बाकी में इतनी अच्छी लगी कि मैं तो दो तीन आराम से खा गई थी। मिस्टर तो आधी खाने के बाद कहने लगे कि क्योंकि उनकी तीखी निकल आई थी तो वो तो कहने लगे थे कि तुमने मसाले में भी मिर्च डाली है। तो फिर उन्होंने आलू वाली मिर्च जो है मैंने जो बनाई थी वो वाली उन्होंने खाई और मैंने ये बेसन वाली खाई। तो देखिए हमारी कुछ मिर्चें इस तरीके से तैयार हैं दोनों तरीके से। आपको कौन सी पसंद है, ये बेसन वाली या आलू वाली? जो जो आलू वाली होती है वो हमारे पराठे के साथ काफ़ी अच्छी लगती है और ये हमें दाल चावल के साथ काफ़ी बेटर लगती है। I hope आपको आज ये बेसन की मिर्ची काफ़ी अच्छी लगी हो। तो यहाँ पर देखिए हमारी सीटी भी लग गई है। तो ये कुछ इस तरीके से हमारे लोबिया बनकर तैयार हैं। अब हम यहाँ पर प्लेट लगाकर दिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने रोटियाँ बना ली हैं, साथ में एक थाली लगा के आपको दिखा रही हूँ। तो ये मैंने कटोरी में उनके सब्जी डाल दी है।
थाली हमारी कुछ इस प्रकार है। और आज है ना, मैंने खाना थोड़ा सा तीखा भी बनाया है। ये सब्जी थोड़ी सी मीडियम रखी है क्योंकि बच्चे भी खाएंगे। और साथ में हमने ये चटनी और ये दो तरीके की मिर्च रखी हैं और साथ में चोखा। ये चोखा सिर्फ आलू और प्याज हरी मिर्च से बना हुआ है और इसमें जो हमने बेसन का मसाला बनाया था उसे भी हमने इसमें हल्का सा मिला दिया है। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं।